इंडियन फ़िल्म इंडस्ट्री में बजट के मामले में रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड तोड़े जा रहे हैं। जैसे कि अभी brahmastra आई थी जो कि 410 करोड़ में बनी थी। उसके बाद बताया जा रहा है कि adipurush है जो कि 500 करोड़ प्लस में बनी ये फ़िल्म है। कंपेयर करें दोनों फ़िल्म को तो दोनों फ़िल्म सेम लैंग्वेज में डब हुई है लगभग लगभग, जैसे कि हिंदी, मलयालम, तेलुगु, तमिल। बट पॉइंट कहाँ पे? पॉइंट यहाँ पे कि जो brahmastra थी वो हिंदी में ज़्यादा कमाई है, जो कि prabhash की जो फ़िल्म है adipurush उसमें थोड़ा उल्टा होने वाला है। हिंदी में तो वो रिकॉर्ड तोड़ेगी, लेकिन अलग ही अलग जो तमिल, तेलुगु, मलयालम है ना, वहां पे भी रिकॉर्ड तोड़ेगी। तो यहाँ पे ये डिफरेंस आ रहा है। अब देखो बजट तो जो है जो सौ डेढ़ सौ करोड़ का फर्क है, बट जो इनकम होने वाली ना adipurush की हंड्रेड परसेंट ज़्यादा होने वाली है, क्योंकि prabhash के चहेते दोनों तरफ है, तो इसीलिए ज़्यादा चांसेस है कि जो prabhash की अपकमिंग फिल्म है वो दोनों तरफ से ब्लॉकबस्टर होने वाली है। अब brahmastra को देखें तो 30 करोड़ तो फर्स्ट डे पे हिंदी में से ही कमाया था, और इसका ही सेम जो है adipurush में मेरे को लग रहा है कि सबका रिकॉर्ड तोड़ेगा। अभी देखते हैं, जैसे ही टीजर का रिलीज डेट आया वैसे ही ट्विटर पे ट्रेंड करने लगा है। तो अगर आपको नहीं पता ऑफिशियली डेट क्या है तो मैं आपको बता देता हूँ, तीन अक्टूबर को आने वाली इसका ऑफिशियल रिलीज डेट है। बाकी ये फिल्म आने वाली है 12 जनवरी को 2023 में, और उसी के बीच में आपको ट्रेलर भी देखने को मिलेगा और बहुत कुछ देखने को मिलेगा। prabhash की बाहुबली बनी थी 180 करोड़ पे, जो कि boxoffice collection पे आग लगा दी थी। और उसके बाद बाहुबली टू जो कि इतना सारा कॉम्प्लिकेटेड था वो फिल्म और इतना सारा कॉन्ट्रोवर्सी था, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, वो भी बनी थी ढाई सौ करोड़ में। अब समझो कि adipurush 500 करोड़ प्लस में बन रहा है तो इसमें क्या क्या होगा। सुनने में आया वीएफएक्स का तो भंडार होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर जो जो कंपनी अपना काम की है वो अवतार के अंदर भी काम की है और बहुत सारी कंपनी इसके अंदर मिल के काम की है, तो इस फिल्म के अंदर तो वीएफएक्स का भंडार देखने को मिलने वाला है। अब आप खुद सोच लो ना, जो कि adipurush का जो बजट है उसके अंदर पांच के जी एफ टू बनेगा, क्योंकि के जी एफ टू सौ करोड़ में बनी थी और कमाई 1200 करोड़ थी, और बाहुबली टू बनी थी 250 करोड़ में, जो कि कमाई थी 1800 करोड़। अब adipurush का तो आधा तो टेंशन खत्म हो गया, नेटफ्लिक्स ने उसका ओटीटी राइट्स 250 करोड़ में ले लिया है, और 250 करोड़ कब रिकवर हो जाएगा मालूम ही नहीं पड़ेगा। आपने नोटिस किया रहेगा आज के टाइम पे हीरो लोग को मल्टी हीरोज की फिल्म को साइन करने में कोई भी दिक्कत नहीं होता। जैसे कि गॉडफादर जिसके अंदर चिरंजीवी के साथ सलमान खान देखने को मिलेंगे, और पठान के अंदर जॉन अब्राहम शाहरुख खान के साथ देखने को मिलेंगे, और वैसे ही adipurush के अंदर अपने को prabhash के साथ सैफ अली खान देखने को मिलेंगे। तो मल्टी हीरो के साथ फिल्म आ रही है तो मजा आने वाला है, क्योंकि दोनों के फैंस थिएटर में देखने को जाएंगे और इसमें चांस ज्यादा रहता है कि मूवी हिट हो। तो गाइस वीडियो कैसा लगा मुझे बताया, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।